कुछ पाँच छः stocks के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो आने वाले कुछ हफ्ते या कुछ महीने में एक अच्छा खासा मोमेंटम दे सकता है, जिनमें से मैंने भी खुद बाई किया है दो तीन stocks में और आगे भी करेंगे दो तीन में। ठीक है, तो हमारा लिस्ट में पहला नंबर पे जो है वो है B L S international. B L S international एक सौ पचहत्तर के ऊपर ब्रेकआउट दे सकता है। इसका जो एस एल है वो एक सौ तिरसठ है and target एक सौ नब्बे प्लस। Rallis India, Rallis India का जो एस एल है वो एक सौ नब्बे है एंड टारगेट है दो सौ पच्चीस प्लस। इसका जो होल्डिंग पीरियड रहेगा वो चार से छः हफ्ते तक रह सकता है। हमारा जो अगला स्टॉक है वो है गारवेल। गारवेल का जो एस एल है वो एक सौ पाँच रुपये है एंड टारगेट है एक सौ पच्चीस एक सौ तीस के आसपास और इसका जो होल्डिंग पीरियड है वो दो तीन चार हफ्ते तक रहेगा। एक महीने के अंदर ये बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है। हमारा जो अगला स्टॉक है वो रिलायंस इंफ्रा। रिलायंस इंफ्रा एक अच्छा खासा पैटर्न फॉर्म कर रहा है, कप एंड हैंडल का ब्रेकआउट भी दे चुका है और इसका जो एस एल है वो डेढ़ सौ रुपया है एंड टारगेट है एक सौ पैंसठ एंड एक सौ पचपन पचानबे प्लस। हमारा जो अगला स्टॉक है वो है choice international. Choice international breakout दे चुका है। इसका जो एस एल है वो दो सौ सत्तर रुपये है and target three fifty plus. इसका होल्डिंग पीरियड है चार से छः हफ्ता। हमारा जो अगला स्टॉक है वो है लिनकोल। इसका जो एस एल है वो थ्री फिफ्टी है, target four fifty plus and five hundred plus. Holding period लगातार दो महीने तक आप देख सकते हो। I N H S का ब्रेकआउट दे रहा है। ठीक है, मैंने जो अभी छः स्टॉक में बताया है इनमें से तीनों में मेरा खुद का पोजीशन है, जिसमें बी एल एस है, रैलिस इंडिया है, गारवेल। इन तीनों में मेरा खुद का पोजीशन बना हुआ है और मैं कल रिलायंस इंफ्रा में सोच रहा हूँ कि थोड़ा सा पोजीशन बना लूँ। तो आप लोग।